तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी एक ऐसा परियोग जिससे आपके शरी के दाग धब्बे खतम हो जाएंगे तो चलिए जान लेते हैं हमारे इस वीडियो में डीप कट ब्लाउज हो या डीप बैक कट काउन या फिर कोई डीप बैक ट्रिस या आपको कमाल का खुबसूरत लोग देती है लेकिन पीट पर मौझूद दाग धब्बो के कारण कुछ माइलाएं डीप बैक कट ट्रिस पहनी नहीं पाती लेकिन अब आपको परिशान होने की जरूरत नहीं क्योंकि आज हम आपको कुछ ऐसे उपायों के बारे में बताने जा रहे हैं जिनकी मदद से आप अपनी पीट पर मौझूद दाग धब्बो से चुटकारा पास सकेंगी और अपनी मन पसंद कोई भी ड्रिस पहन सकेंगी तो देखे इस बात की चलिये जानते हैं जाइफल में एंटी फंगल, एंटी बेक्टीरियल और एंटी इंफ्लामेटरी गुड़ पाई जाते हैं इसलिए ये दाग धब्बो को दोर करने में सहायक होता है दाग को हटाने के लिए जाइफल का पाउडर लें और इसमें इक चमश शहर और दालचीनी पाउडर को आपको मिलाना है फिर सभी चीजों को अच्छी तरह मिला कर इसे अपने दाग धबो वारी जगा पर लगाएं और बाद में पानी से इसे धोडा लें नमबर 2 नीबू का रस नीबू में पाया जाने वाला citric acid और estrogen good पीट के दाग धबो को दूर करने में सहायक होता है दाग धबो को दूर करने के लिए आपको एक नीबू लेना है और इसके टुकडे कर लें फिर इसका रस पीट पर लगाएं या टुकडे को पीट पर रगड़े रस को हवा से आप सूखने दें और फिर पानी से धोडा लें नीबू का रस त्वचा के पीट सर को बना कर रखता है प्याज में एंटी इंफ्रामेट्री और एंटी वाइरल गुण पाय जाते हैं जिसके कारण ये दाग धबो को दूर करता है तो इसके लिए आपको दो सफेद प्याज लेनी हैं उनका रस निकालें इसमें एक बूंध नीबू का रस और एक बूंध शेहर मिलाएं इन सभी चीजों को अच्छी तरह आपको मिलाना है इस मास को त्वचा पर लगाएं और पंद्रा बीस मिनट बाद दो डालें नमबर फोर खीरा खीरा त्वचा को नमी प्रदान करता है त्वचा से अशुद्यों को दूर करता है और इसके नियमित उप्योग से बंद रोम छिद्रों को भी खोलता है तो इसके लिए आपको कुछ खीरे लेने हैं और उन्हें टुकडों में काटें अब इसे पीस कर आप पेस्ट बनाएं और अपनी पीठ पर लगाएं कुछ देर तक इंतजार करें और बाद में ठंडे पानी से धोडा लें नमबर फाइव मुलतानी मिठी मुलतानी मिठी त्वच्चा से अत्रक तेल सोकने में मदद करती है यह रोम छिद्रों को खोलती है और पीठ के दाग धबो का उपचार करती है दाग धबो को दूर करने के लिए थोड़ी सी मुलतानी मिठी पाउडर लेकर उसका पेस्ट बना लें और इसे अपनी पीठ पर लगाए आप चाहे तो मुलतानी मिठी में चंदन पाउडर भी मिला सकते हैं तो दोस्तो आज की इस वीडियो में हमने जाने कुछ ऐसे तरीके जिससे हम अपने शरीर के दाग धबो को दूर कर सकते हैं तो अगर आपको हमारी आज की ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज इसे लाइक, शिर और कमेंट करना ना भूले और हमारे चैनल को आज ही सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही दिये गए बेल आइकन को प्रेस कीजिए खाकि आपको हमारी लेटिस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके थैंक्स फो वाचिंग दिस वीडियो, तिल देन स्टे हल्दी एंड स्टे ब्यूटिफिल वित मी